Hello friends, welcome to GATI GROUP OF CLASSES। मेरा नाम है मोहित गोयल। आज का हमारा टॉपिक है Euclid's Division Lemma। तो चलो फ्रेंड स्टार्ट करते हैं। Euclid division lemma. Euclid ninth class में आपने इनका नाम सुना है ना, यूक्लिड ज्योमेट्री नाम का एक चैप्टर था। तो यूक्लिड एक मैथमेटिशियन थे, उन्होंने दिया था ये कॉन्सेप्ट कि a is equal to b q plus r, where r is less than b and r is greater than equal to zero। अब इसका मतलब क्या है, इसको थोड़ा सा आसान लैंग्वेज में समझते हैं कि एक्चुअल में है क्या ये। जैसे सपोज मैंने सेवन को थ्री से डिवाइड किया, थ्री टू ज़ा सिक्स वन, रिमाइंडर आ गया वन। इसको हम क्या बोलते हैं, ये होता है क्वोशेंट। ये वाली वैल्यू कौन सी होती है, डिविडेंड, है ना। इसको हम क्या बोलते हैं, रिमाइंडर। और ये क्या होता है, डिवाइजर। इसके ऊपर एक फॉर्मूला भी है जो आपने एट्थ नाइन्थ है ना हर क्लास में पढ़ा ही होगा कि डिविडेंड, डिविडेंड किसके इक्वल होता है, divisor, divisor into quotient plus remainder, है ना। इसको प्रूव भी कर सकते हैं आप। जैसे डिविडेंड कितना है सेवन, डिवाइजर कितना है थ्री, क्वोशेंट कितना है टू, प्लस रिमाइंडर कितना है वन। तो ये थ्री टू द six plus one seven, seven equal to seven आ जाएगा। चलो, एक तो आपने ये चीज पढ़ी थी। दूसरी एक बात आप ऑब्जर्व करो, जब भी हम लॉन्ग डिवीजन करते हैं तो जो रिमाइंडर होता है, रिमाइंडर होता है, है ना, रिमाइंडर हमेशा जो है या तो जीरो के इक्वल होगा या जीरो से बड़ा होगा। रिमाइंडर जीरो भी तो हो सकता है। जैसे मैंने पंद्रह को तीन से डिवाइड किया, फाइव, फाइव थ्री फिफ्टीन, रिमाइंडर आ गया जीरो। तो मतलब रिमाइंडर जीरो भी हो सकता है, जीरो से बड़ा भी हो, बड़ा भी हो सकता है। आपने रिमाइंडर जीरो, जीरो से छोटा तो नहीं देखा ना कभी, नेगेटिव वन नेगेटिव टू ऐसा कुछ तो नहीं देखा। तो रिमाइंडर हमेशा या तो जीरो से बड़ा होगा या जीरो के इक्वल होगा। और हाँ, रिमाइंडर जो है हमेशा छोटा होगा। ये रिमाइंडर जो है हमेशा डिवाइजर से छोटा होता है। कोई भी डिवाइड करके देख लो आप, कोई भी, ये रिमाइंडर हमेशा डिवाइजर से छोटा होगा, क्योंकि अगर रिमाइंडर डिवाइजर से बड़ा हो गया फिर तो वो नेक्स्ट स्टेप में चला जाएगा। अगर यहाँ पे फोर होता फिर तो वो उसका नेक्स्ट स्टेप बन जाता, है ना। तो रिमाइंडर जो है हमेशा डिवाइजर से छोटा होता है। अब इन्हीं, इन्हीं दो बातों को यूक्लिड ने थोड़ा सा आसान लैंग्वेज में लिख दिया। क्या, जैसे सेवन को थ्री से डिवाइड किया, वही सेम चीज, थ्री टू ज़ा सिक्स, वन आ गया रिमाइंडर। तो रिमाइंडर को नाम रखा गया आर, क्वोशेंट को नाम दिया गया क्यू, डिविडेंड को नाम दिया गया ए और डिवाइजर को नाम दिया गया बी। फॉर्मूला क्या होता है, dividend is equal to divisor into quotient plus remainder. तो डिविडेंड क्या है ए, डिवाइजर क्या है बी, क्वोशेंट क्या है Q, remainder क्या है? आर, है ना। तो ये वही बात बन गई ना, A is equal to B Q plus R, A is equal to B Q plus R. चलो ठीक है। और ये जो मैंने आपको अभी समझाया था कि रिमाइंडर हमेशा जीरो से बड़ा होगा या जीरो के इक्वल होगा या लेस देन डिवाइजर होगा, तो डिवाइजर को डिवाइजर को क्या बोलते हैं हम? बी, है ना। तो remainder is less than B and remainder is always greater than equal to zero. तो ये था division, Euclid division lemma. Next है हमारा Euclid division algorithm. Euclid division algorithm, अब ये क्या चीज है? Euclid division algorithm is a technique to compute the HCF, HCF, HCF of two positive numbers या टू पॉजिटिव इंटीजर्स। एचसीएफ, अब ये एचसीएफ क्या चीज है, एक छोटी सी एग्जांपल लेके समझते हैं एचसीएफ का कॉन्सेप्ट एक्चुअल में होता क्या है। एचसीएफ है हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। जैसे मेरे पास दो नंबर है, एक 15, दूसरा है 30। सपोज मैंने इसका एचसीएफ निकालना है, वैसे तो सारा कुछ नाम से ही क्लियर है, बट ठीक है कोई बात नहीं, थोड़ा सा आसान लैंग्वेज में समझते हैं इसको। हाईएस्ट कॉमन फैक्टर 15 और 30, ऐसा कौन सा टेबल है जिसपे ये दोनों डिवाइड होते हैं? कौन कौन से, या ये बोल सकते हो कौन कौन से टेबल है जिसपे ये दोनों डिवाइड होते हैं? दोनों 1 के टेबल पे डिवाइड होते हैं, कॉमन टेबल बोल रहा हूं मैं, कॉमन टेबल। दोनों 3 के टेबल पे डिवाइड होते हैं, दोनों 5 के टेबल पे डिवाइड होते हैं, और सोचो दोनों 15 के टेबल पे डिवाइड होते हैं, ठीक है। बट हमने इसका फाइंड करना है एचसीएफ, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। दोनों का, ये तो कॉमन फैक्टर है, 15 और 30 के दोनों, ये सारे कॉमन फैक्टर्स हैं, बट इन सारे फैक्टर्स में से हाईएस्ट कॉमन फैक्टर कौन सा है? हाईएस्ट कॉमन फैक्टर क्या है? 15। तो 15 और 30 का एचसीएफ क्या आ गया? एचसीएफ ऑफ 15 एंड 30 क्या हो गया? 15, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, ठीक है। जैसे चलो एक एग्जांपल देखते हैं और, जैसे हमने फाइंड करना है एचसीएफ, एचसीएफ ऑफ 300 एंड 396 बाय यूजिंग Euclid division algorithm. अब 300 एंड 396 का हमने एचसीएफ निकालना है बाय यूक्लिड एल्गोरिदम। अगर हम इस मेथड से करेंगे तो थोड़ी सी डिफिकल्टी आएगी, है ना। इस मेथड का एक डिसएडवांटेज ये है कि जब बड़े नंबर आ जाते हैं तो हमें पता नहीं चलता कि कौन कौन सी टेबल पे ये दोनों डिवाइड होते हैं। तो यूक्लिड ने एक मेथड दिया था, यूक्लिड डिवीजन एल्गोरिदम। कहते कहते इसकी ये जो एल्गोरिदम है इसको लॉन्ग डिवीजन भी बोलते हैं। इसकी हेल्प से आप किसी भी दो नंबर्स का एचसीएफ निकाल सकते हो। तो देखते हैं कैसे निकाल सकते हैं। सबसे पहला स्टेप क्या है, ये देखना होता है कि दोनों में बड़ा नंबर कौन सा है। तो 396 is greater than 300, है ना। तो क्या करो, 396 को डिविडेंड की जगह रख लो और 300 को रख लो डिवाइजर की जगह, और इसको डिवाइड करो, तब तक डिवाइड करो जब तक रिमाइंडर ना आ जाए, है ना। तो वन पे जाएगा ये, 300 आ गया, आ गया 96 रिमाइंडर। अब इसके आगे तो नहीं सॉल्व हो सकता ना। चलो ये था पहला स्टेप, साथ साथ में लिखना भी है। हमें पता है कि डिविडेंड किसके इक्वल होता है, dividend is equal to divisor into quotient plus remainder. साथ साथ में हम लिखेंगे भी। तो इस केस में डिविडेंड क्या है, 396, डिवाइजर क्या है 300, क्वोशेंट क्या है 1, रिमाइंडर कितना है 96। तो अगले स्टेप में क्या करना है, ये जो रिमाइंडर आया 96 ये हमारा बन जाएगा डिवाइजर, और ये जो डिवाइजर था ये हमारा बन जाएगा डिविडेंड। और आगे फर्दर इसको सॉल्व करो। अब ये जाएगा 3 पे, 96 3 जा कितना होता है 288। देखो रिमाइंडर कितना आया, 10 में से 8 गया 2, 9 में से 8 गया 1। अब इसके आगे तो नहीं सॉल्व हो सकता ना ये, तो रिमाइंडर आ गया। तो ये पहला स्टेप था। अब इसका लिखो सेकंड स्टेप। सेकंड स्टेप में डिविडेंड कौन सा था, 300, और डिवाइजर क्या था 96, क्वोशेंट क्या था 3, रिमाइंडर कितना आया हमारा 12। ठीक है, अब नेक्स्ट स्टेप परफॉर्म करो। नेक्स्ट स्टेप में ये जो रिमाइंडर है हमारा ये डिवाइजर हो जाएगा, और ये जो डिवाइजर था ये हमारा डिविडेंड बन जाएगा। डिवाइड करो, हमें पता है कि 12 8 या 96 होता है, तो रिमाइंडर कितना आ गया 0। ठीक है, चलो पहले हम स्टेप लिख लेते हैं, उसके बाद मैं बताता हूं आपको एचसीएफ। तो थर्ड स्टेप में डिविडेंड क्या है 96, डिवाइजर क्या है 12, क्वोशेंट कितना है 8, रिमाइंडर कितना है 0। तो इसका एचसीएफ कैसे फाइंड करेंगे हम, जिस स्टेप में जिस स्टेप में रिमाइंडर 0 आ जाए, ध्यान से सुनना, जिस स्टेप में रिमाइंडर 0 आ जाए उस स्टेप का जो डिवाइजर होता है, उस स्टेप का जो डिवाइजर होता है वो होता है हमारा एचसीएफ। तो इसको फाइनली हम कैसे लिखेंगे, HCF of HCF of 300 and 396 is कितना है 12। मतलब क्या हुआ इसका, 300 एंड 396 बारह, बारह वो नंबर है जिसपे ये दोनों डिवाइड होते हैं। सबसे बड़ा टेबल है ये, सबसे बड़ा टेबल है। वैसे तो ये 2 से भी डिवाइड होते हैं, वैसे तो ये 4 पे भी होते हैं, बट सबसे बड़ा टेबल कौन सा है, 12। 12 के टेबल पे ये दोनों डिवाइड होंगे। Highest, highest common factor, highest common factor. ठीक है, thank you guys.
तो गाइज अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि हर वीडियो के लेटेस्ट अपडेट आपको टाइम टू टाइम पहुंचते रहें। Thank you guys.